आप पंद्रह दिन के बाद पूरे हरियाणा की और पूरे यमुना, हमारे Yamunanagar विधानसभा की स्थिति देखेंगे, आपको पता लगेगा कि Aam Aadmi party कहाँ पे स्टैंड करती है, कहाँ पे नहीं स्टैंड करती है। आप आने वाले विधानसभा चुनाव में पूरे हरियाणा में हमारी पार्टी मजबूती के साथ लड़ रही है।
क्या अगर पार्टी आपको मौका देती है तो आप चुनावी मैदान में उतरने के लिए कितने तत्पर हैं?
देखिए, पार्टी अगर मौका देती है तो हम पूरे बेहतरीन तरीके से लड़ेंगे। हम Arvind Kejriwal जी के सच्चे सिपाही हैं और उस व्यक्ति को जिसको भी टिकट मिलेगा, मेरे को मिले चाहे किसी को मिले, हमारे एक पार्टी का एक एक कार्यकर्ता मजबूती से मजबूती से इन बीजेपी का जो दस साल का शासन है वो उनको ध्वस्त करने का काम करेगा। माननीय हमारे Arvind Kejriwal जी बहुत जल्द बहुत जल्द आपके बीच में होंगे और हरियाणा में जो विधानसभा चुनाव है उसमें प्रचार करेंगे और उनकी कमी बिल्कुल महसूस नहीं होने देंगे।
हरियाणा में सियासी हवा तेज हो गई है। सियासी उठापटक के बीच अब सबसे बड़ी टेंशन और मंथन टिकट को लेकर हो रहा है। इस वक्त मेरे साथ Aam Aadmi party के वरिष्ठ नेता Lalit Tyagi हैं, आइए उनसे ही बातचीत करते हैं। ललित जी, किस तरह की चुनावी तैयारियां फिलहाल आपकी चल रही हैं?
देखिए, हमारी पार्टी ने पांच जो गारंटी हैं उसको लॉन्च करा है। गारंटी कार्ड हम लॉन्च कर रहे हैं जिसमें हम 300 यूनिट पूरे हरियाणा में हर महीने देने का वादा कर रहे हैं। वो हम घर घर तक गारंटी कार्ड लेके जाएंगे, जिसको माननीय संदीप पाठक जी ने जारी कर दिया है और वो हमारी आज से पूरे हरियाणा में कैंपेन शुरू हो रही है, वो घर घर लेके जाएंगे। बाकी हमारा बिजली का मुद्दा हो, बेरोजगारी का हरियाणा का मुद्दा हो और महिलाओं को महीने के एक हज़ार रुपये देने की बात हो, वर्ल्ड क्लास शिक्षा की बात हो, वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटलों की बात हो, इन ये सभी मुद्दे लेके हम जनता के बीच में जा रहे हैं और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है जनता की तरफ से।
इन पांच गारंटियों के साथ आप चुनावी रण में जा रहे हैं, क्या लगता है कि कितने जो वोटर्स हैं वो इसके आसपास रहेंगे?
देखिए, जो वोटर हैं, मैं कहता हूँ देश में जो हमारे अस्सी करोड़ लोग हैं वो अनाज लेते हैं, पाँच किलो अनाज पे आज चले हुए हैं वो लोग। तो हरियाणा की जनता सबसे पहले बेरोजगारी से हमारे युवा परेशान हैं, वो बेरोजगारी युवा हमारे साथ हैं। और वर्ल्ड क्लास जो हम शिक्षा की बात करते हैं, सरकारी शिक्षा की, तो वो अभिभावक हमारे साथ हैं। हम वर्ल्ड क्लास सरकारी स्वास्थ्य की बात करते हैं, देने की बात करते हैं, वो लोग हमारे साथ हैं। बढ़े हुए बिजली महंगाई बिल, महंगा, बिजली बिलों से परेशान हैं, वो लोग हमारे साथ हैं। तो ऐसे लोग जो सामान्य घरों से हैं, सामान्य परिवारों से हैं और जिनको सबसे ज़्यादा आज उन चीज़ों की ज़रूरत है, वो लोग हमारे साथ हैं, हमारे पार्टी के साथ हैं। जहाँ जहाँ हम जाते हैं हमको भरपूर समर्थन उन लोगों द्वारा मिल रहा है।
लोकसभा चुनाव में Aam Aadmi party कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ी थी, इस बार जो है सिनेरियो कुछ और है। किस तरह देखते हैं बीजेपी और कांग्रेस के साथ खुद की टक्कर को किस तरह मानते हैं?
देखिए, हम लोगों को पहले जब दिल्ली में जब चुनाव लड़ा था, जब भी हमको कम आका गया था, और आप दिल्ली की स्थिति देख सकते हैं, पिछले तीन बार से वहाँ पे माननीय Kejriwal जी मुख्यमंत्री हैं। आप पंजाब की बात करें, पंजाब में हम लोगों को कहीं पे सर्वे में हम लोग नहीं थे, और आप पंजाब की स्थिति देख सकते हैं, पंजाब में आज हमारी पूर्ण।
और पिछले ढाई तीन साल से बहुत अच्छा कार्य कर रही है। ऐसे ही मैं हरियाणा में कहूँगा, जो कहते हैं, जो लोग, जो नेता कह रहे हैं कि फलाने की सरकार आ रही है, उसकी सरकार आ रही है, और मैं उनको आपके चैनल के माध्यम से चैलेंज देता हूं कि आप पंद्रह दिन के बाद पूरे हरियाणा की और पूरे यमुना, हमारे Yamunanagar विधानसभा की स्थिति देखेंगे, आपको पता लगेगा कि Aam Aadmi party कहाँ पे स्टैंड करती है, कहाँ पे नहीं स्टैंड करती है। आप आने वाले विधानसभा चुनाव में पूरे हरियाणा में हमारी पार्टी मजबूती के साथ लड़ रही है और हर सामान्य वर्ग हमारे साथ है।
आपने कहा कि पार्टी मजबूती के साथ लड़ रही है, क्या अगर पार्टी आपको मौका देती है तो आप चुनावी मैदान में उतरने के लिए कितने तत्पर हैं?
देखिए, पार्टी अगर मौका देती है तो हम पूरे बेहतरीन तरीके से लड़ेंगे। अगर किसी को भी हमारी पार्टी से Yamunanagar विधानसभा से मौका मिलता है तो हमारी हम Arvind Kejriwal जी के सच्चे सिपाही हैं और उस व्यक्ति को जिसको भी टिकट मिलेगा, मेरे को मिले चाहे किसी को मिले, हमारे एक पार्टी का एक एक कार्यकर्ता मजबूती से मजबूती से इन बीजेपी का जो दस साल का शासन है वो उनको ध्वस्त करने का काम करेगा। और एक एक साथी Arvind Kejriwal जी का सैनिक है। हमारी पार्टी से कोई बीजेपी, कोई कांग्रेस से चुनाव लड़ने के लिए यहाँ पे नहीं आया है। हम एक व्यवस्था परिवर्तन के लिए आए हैं, उसी के लिए हम आगे कार्य करते रहेंगे।
Arvind Kejriwal का आपने जिक्र किया है, क्या लगता है कि कमी खल रही है हरियाणा में फिलहाल विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रहे हैं? Arvind Kejriwal अगर आने वाले दिनों में बाहर आते हैं या नहीं आते हैं, उसे आप किस तरह देखते हैं?
देखिए, Kejriwal जी ने 2012 से, मैं एक Kejriwal नहीं कहूँगा, अब Kejriwal हर वो कार्यकर्ता है जो आज Aam Aadmi party में है। Kejriwal जेल में बेशक हो सकते हैं, पर जो उनके धुरंधर कार्यकर्ता, हमारे जैसे कार्यकर्ता अब आज जमीनी ज़मीन पे Kejriwal जी के संदेश को गांव-गांव तक और शहर शहर तक बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। और माननीय हमारे Arvind Kejriwal जी बहुत जल्द बहुत जल्द आपके बीच में होंगे और हरियाणा में जो विधानसभा चुनाव है उसमें प्रचार करेंगे और उनकी कमी बिल्कुल महसूस नहीं होने देंगे बिल्कुल भी जनता को जनता को क्योंकि एक एक कार्यकर्ता Kejriwal है।
क्या आने वाले समय में कोई बड़ी रैली Yamunanagar में होने वाली है?
देखिए, वो आने वाला जो भी मीटिंग है उसमें तय होगा कि जो अभी आगामी हमारी विधानसभा में जो रैली हुई थी, एक जगाधरी में रैली का प्रोग्राम है, वो जल्दी जल्द आपके हमारी पार्टी के माध्यम से आप तक हम पहुंचाएंगे और अब जितना भी हो सके हम पार्टी का प्रचार जगाधरी विधानसभा, Yamunanagar विधानसभा, सढौरा विधानसभा और रादौर विधानसभा में करने का काम करेंगे।
आप लगातार लोगों से संवाद कर रहे हैं, किस किस तरह की समस्याएं जो हैं लोग बता रहे हैं और क्या जो समस्याएं आ रही हैं, क्या उनका किस स्तर पर जो है समाधान हो रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी तो जो समस्या बेरोजगारी की समस्या है। गांव-गांव में जाते हैं, युवा बेरोजगार हैं और बेरोजगारी की वजह से जब काम नहीं है तो वो नशे की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। एक गांव में दस-दस युवा आज की डेट में नशे की तरफ हैं। मैं Yamunanagar विधानसभा की बात कर रहा हूँ आपसे, क्योंकि हम यहाँ पे ज़्यादा घूमते हैं। तो ये सबसे बड़ी समस्या है। बढ़े हुए बिजली के बिल हैं, Yamunanagar में प्रॉपर्टी आईडी सबसे बड़ी समस्या है, सबसे सबसे बड़ी समस्या बढ़े हुए बिजली के बिल बहुत समस्या है यहाँ पे। और आम लोगों को जो महंगाई जो महंगाई इस सरकार में दस साल के शासन में बढ़ी है, उससे जनता बहुत ही ज़्यादा परेशान है और इन्हीं मुद्दों को लेके हम सरकार के पास जाते हैं और सरकार से बातचीत करते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
ये थे Aam Aadmi party के नेता Lalit Tyagi जी, जिन्होंने कहा है कि अगर पार्टी मुझे टिकट देते हैं तो मैं चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार हूं। उन्होंने युवाओं के मुद्दे को लेकर जिक्र किया, Arvind Kejriwal को लेकर जिक्र किया है और कहा है कि Aam Aadmi party का हर कार्यकर्ता Arvind Kejriwal है। अब इंतजार टिकट पर है, अब देखना होगा Yamunanagar से पार्टी किसे टिकट देती है और आगे भविष्य किस नेता का उज्जवल रहता है। पंजाब केसरी के लिए परवेज खान, Yamunanagar.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।